नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आपका GA GS expert channel पर। आज हम लोग ज्योग्राफी सीरीज़ की ये पहली वीडियो के बारे में डिस्कस करेंगे। इसमें ज़्यादा कुछ नहीं, इंडिया इंडिया के नेबर्स जो कंट्री है उनके बारे में डिस्कस करेंगे और थोड़ा बहुत जो है इंडिया के बारे में डिस्कस करेंगे। फिर उसके बाद जो है जो भी वीडियो आएगी वो माउंटेन, प्लेट्यूज, आइलैंड जो इंडिया के हैं उनके बारे में डिस्कस करेंगे। ये एक कंप्लीट सीरीज़ है जिसकी ये पहली वीडियो है। सबसे पहले बात कर लेते हैं इंडिया की लॉन्गिट्यूडनल डिस्टेंस के बारे में। तो लॉन्गिट्यूडनल डिस्टेंस के बारे में अगर बात करें तो यहाँ पे 68 डिग्री 7 मिनट है और 97 डिग्री 25 मिनट। यहाँ अरुणाचल प्रदेश से अरुणाचल प्रदेश से गुजरात तक मात्र टू आवर्स का जो है गैप होता है। इसका मतलब ये है कि अरुणाचल प्रदेश में दो घंटे पहले जो है सनराइज हो जाता है। अगर हम लैटिट्यूडनल डिस्टेंस की बात करें तो लैटिट्यूडनल डिस्टेंस जो है एट डिग्री यानी साउथ से कन्याकुमारी से ये केरला केरला से लेकर और जम्मू कश्मीर तक 37 डिग्री 6 मिनट तक है। इसकी टोटल डिस्टेंस जो है वो है थ्री टू वन फोर। ठीक है दोस्तों, आगे बात कर लेते हैं इसी में जल्दी से। नॉर्दर्न मोस्ट पॉइंट के बारे में अगर बात करें तो इंदिरा कोल है। इंदिरा कोल दोस्तों इस तरफ है, इंदिरा कोल इसको बोला जाता है। सियाचिन ग्लेशियर है यहाँ पे ये इंदिरा कोल। साउदर्न मोस्ट पॉइंट की अगर बात करें तो इंदिरा पॉइंट है जो कि अंडमान निकोबार आइलैंड में है। साउदर्न मोस्ट पॉइंट कहाँ पे है तो केरला की कैपिटल है तिरुवनंतपुरम में। ठीक है दोस्तों, और इसी के साथ अगर हम लोग बात कर ले, अगर हम लोग स्केल्स रख के मेज़र कर ले किसी भी मैप में, तो जो डिस्टेंस है, लॉन्गिट्यूडनल डिस्टेंस है तिरुवनंतपुरम और श्रीलंका की, वो एक सेम स्ट्रेट लाइन में आता है। अगर हम बात कर लें ट्रॉपिक ऑफ कैंसर की कि कौन-कौन से राज्य में, स्टेट में पासेज होती है, तो ये सबसे पहले है गुजरात में, फिर उसके बाद जो है राजस्थान में पास होती, फिर मध्य प्रदेश में से हो के जाती, फिर छत्तीसगढ़ है, फिर उसके बाद जो है देखिए झारखंड है पांचवा राज्य, फिर जो है छठा राज्य है वेस्ट बंगाल है, और फिर त्रिपुरा है सातवां, ठीक है, और फिर आठवां है मिजोरम। ठीक है, तो ये इन राज्यों से पास होके जाती। कई बार क्वेश्चन भी इससे पूछ लिया जाता है कि किस किस से पास होके जाती। इसी से होकर और भी अगर हम क्वेश्चन पूछें कि nearest city of Tropic of Cancer कौन सी है, तो उदयपुर है। उदयपुर राजस्थान वाला नहीं, ये उदयपुर बात कर रहा है त्रिपुरा वाला। ठीक है, फोर कैपिटल है जो कि नियर है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के, तो वो गुजरात की कैपिटल है, ठीक है, मध्य प्रदेश की है, झारखंड की और मिजोरम की। ये चार कैपिटल है जो कि नियरेस्ट है किसके, तो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के नियरेस्ट है। ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के थ्रू कौन सा सन टेम्पल पास होता है? तो मोदेरा, ठीक है, मोदेरा सन टेम्पल है। ये क्वेश्चन पूछा भी गया है इसलिए मैंने आपको बता दिया, मोदेरा सन टेम्पल है जो कि गुजरात में। भारत में कितने सन टेम्पल है? तो भारत में पाँच सन टेम्पल है, ये याद रखिएगा। पाँच में से एक ये मोदेरा है, ठीक है। और भी सन टेम्पल है, उनके बारे में आप जो है अच्छे से पढ़ लीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट है कि कितने राज हैं कोस्टल राज के बारे में अगर पता करें तो नाइन है, ठीक है। इसमें कौन कौन से? तो सबसे पहला हो जाता है गुजरात, उसके बाद आ जाता है महाराष्ट्र, फिर आ जाता है यहाँ पे गोवा, फिर उसके बाद कर्नाटका, फिर इसके बाद जो है केरला आ जाता है, फिर तमिलनाडु आ जाता है, फिर उसके बाद आंध्र प्रदेश आ जाता है, फिर उसके बाद जो है उड़ीसा आ जाता है, फिर वेस्ट बंगाल आ जाता है। तो टोटल कितने हैं? तो नाइन आ जाते हैं, ठीक है। सबसे बड़ी जो सीमा बनाता है मतलब वो गुजरात बनाता है, फिर उसके बाद आंध्र प्रदेश है। ये याद रखिएगा सीक्वेंस कि जब सबसे ज़्यादा परसेंटेज जो है बाउंड्री क्रिएट करता है समुद्र से वो है गुजरात, फिर उसके बाद आंध्र प्रदेश है, फिर उसके बाद महाराष्ट्र है, ठीक है। महाराष्ट्र के बाद जो है केरला है, ये बात याद रखिएगा, महाराष्ट्र के बाद केरला, ये टॉप चार याद रखिएगा, ठीक है। फिर उसके बाद अगर हम बात करें कि मेन लैंड अगर अंडमान निकोबार को अगर इंक्लूड कर दिया कितनी बाउंड्री बनाता तो सेवन फाइव वन सेवन, ये ग्रुप डी के एग्जाम में पूछ लिया जाता है, इसलिए आप इसको याद रखिएगा, ये डिजिट टू। और उसके बाद अगर मेन लैंड की बात करें तो सिक्स वन डबल ज़ीरो किलोमीटर है। अगर हम आइडेंटिफाई करें इंटरनेशनल बॉर्डर भी नहीं बनाते हैं वो राज, और नहीं कोई कोस्टल बॉर्डर बनाते हैं, ठीक है। जैसे ये मैंने कोस्टल बॉर्डर बता दिया आपको, तो ऐसे सिक्स स्टेट है जो ऐसा कुछ भी नहीं करते, ना इंटरनेशनल बाउंड्री बनाते हैं, ना ही कोई कोस्टल है। एक पहले नंबर पे ऊपर से अगर देखें तो हरियाणा आ जाता है, फिर यहीं पे जो है दिल्ली, दिल्ली एक्चुअली में पार्शियल जो है आधी क्या यूनियन टेरिटरीज है और आधी क्या है स्टेट है, इसका खुद का एक अपना हाई कोर्ट है, ठीक है। फिर उसके बाद जो है झारखंड आ जाता है, झारखंड भी देखिए ना ही कोई इंटरनेशनल बॉर्डर बनाता है, ना ही कोस्टल बनाता है। फिर मध्य प्रदेश आ जाता है, ठीक है। मध्य प्रदेश के बाद क्या आ जाता है, उड़ीसा आ जाता है, तेलंगाना भी देखिए आ जाता है, ठीक है, तेलंगाना भी आ गया। तो बस ये इतने ही स्टेट हैं, ये छः स्टेट है जो किसी से नहीं बॉर्डर बनाते हैं, जैसे नेपाल, चाइना, पाकिस्तान, म्यांमार, बांग्लादेश, और नहीं ये कोस्टल प्लेन बनाते हैं, ठीक है। आगे हम बात करते हैं नेक्स्ट स्लाइड में। अब how many countries are neighbours of India, तो ये है नाइन, ठीक है। सेवन जो है वो मेन लैंड से कनेक्टेड हैं और जो टू हैं वो जो है मैरीटाइम या सी से कनेक्टेड है, ठीक है। सबसे बड़ी बाउंड्री जो बनाता है वो बांग्लादेश बनाता है, ठीक है, इसके बारे में अभी पढ़ लेते हैं। फिर उसके बाद चाइना बनाता है, फिर उसके बाद पाकिस्तान है, फिर नेपाल है, फिर म्यांमार है, फिर भूटान है, फिर अफगानिस्तान है, फिर आखिरी में ये श्रीलंका और मालदीव है, ठीक है। ये वीडियो में आप बने रहिएगा क्योंकि ये वीडियो बहुत अच्छा सेशन होने वाला है। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं बांग्लादेश की। तो बांग्लादेश में जो जनरल है वो हम पढ़ लेते हैं सबसे पहले।
प्रेसिडेंट है अब्दुल हामिद, प्राइम मिनिस्टर है शेख हसीना, ऑफिशियल लैंग्वेज है बंगाली, ठीक है। यहाँ पे आठ प्रोविंसेस है, ठीक है, एट प्रोविंसेस है पूरे बांग्लादेश में। कैपिटल है ढाका, करेंसी यहाँ चलती है बांग्लादेशी टाका। नेशनल गेम यहाँ पे वॉलीबॉल है। एक बार ग्रुप डी के एग्जाम में, LEKHPAL के एग्जाम में ही पूछा गया था कि नेशनल गेम कौन सा है, मैच दी कॉलम में आया था। नेशनल बर्ड जो है ये है ओरिएंटल। नेशनल फ्रूट जो है जैक फ्रूट है। नेशनल ट्री की बात करें तो मैंगो है। नेशनल एनिमल की बात करें तो रॉयल बंगाल टाइगर है, जो कि भारत का भी है। हाईएस्ट पीक यहाँ पे कियोक्राडोंग है, ठीक है, ये किसी को नहीं पता होगा, इसलिए ये आप जो है याद रखिएगा। अगर हम लोग लॉन्गेस्ट रिवर की यहाँ पे बात करें तो लॉन्गेस्ट रिवर जो है यहाँ पे सुरमा है, ठीक है। और भी रिवर हैं, जैसे कि यहाँ पे गंगा को क्या बोलते हैं, तो गंगा को बोलते हैं जो है पद्मा। और अगर हम बात करें, अगर हम बात करें किसकी, ब्रह्मपुत्रा की बात करें तो यहाँ पे क्या बोलते हैं, तो इसको हम लोग बोलते हैं जमुना, ठीक है, ब्रह्मपुत्रा को यहाँ बोलते हैं जमुना। यही पद्मा और जमुना जब दोनों मिलती हैं तो बनाती है मेघना, ठीक है, ये मेघना बन जाती है, यही रिवर है। अच्छा, एक और रिवर है जिसका इंडिया से डिस्प्यूट चल रहा है, वो है तीस्ता रिवर है, ठीक है, इसके बारे में भी मैं अभी बताऊंगा। यहाँ पे जो बॉर्डर बनता है, जो यहाँ पे बॉर्डर को कहते हैं रेड क्लिफ लाइन है। क्यों लाइन है रेड क्लिफ लाइन? क्योंकि 1971 से पहले जो है ये ईस्ट पाकिस्तान के नाम से जाना जाता था, ये पाकिस्तान का ही हिस्सा था, ईस्ट पाकिस्तान। इसको इंडिया ने की आर्मी ने, इंडियन आर्मी ने इसको आज़ाद कराया था, ठीक है। फिर उसके बाद इसका नाम बांग्लादेश पड़ा। तो ये जो रेड क्लिफ है, इन्होंने ही बाउंड्री क्रिएट करी थी पाकिस्तान के बीच और ईस्ट पाकिस्तान, यानी वेस्ट पाकिस्तान और ईस्ट पाकिस्तान के बीच, इसलिए यहाँ पे रेड क्लिफ लाइन है। लेकिन अभी क्या हुआ है, हंड्रेड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट के थ्रू क्या किया गया है, यहाँ पे जो बाउंड्री इंडिया के अंदर आती थी, जैसे सपोज करते हैं कि ये इंडिया है, ठीक है, और इसके बाहर जो है जो राज ऐसे आते थे ये बांग्लादेश के आते थे, ठीक है, या फिर बांग्लादेश के कुछ ऐसे राज आते थे और जो है कुछ ऐसे जो है इंडिया के आते थे, तो ये एक्सचेंज करे गए हंड्रेड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट के थ्रू ये एक्सचेंज करे गए हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी साहब जो 2015 में जो है यहाँ विजिट किए थे और उन्होंने इसका समझौता किया था, और फिर उसके बाद हंड्रेड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट इसमें ऐड हुआ और बाउंड्री का एक तरह से समझौता हुआ, ठीक है। तो ये आप याद रखिएगा। यहाँ इंडियन स्टेट जो है ये है जो बाउंड्री यहाँ से बनाते हैं, ये भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ से बन जाता है। जैसे वेस्ट बंगाल बनाता है, सबसे बड़ी बाउंड्री भी यही बनाता है बांग्लादेश से वेस्ट बंगाल, आसाम बनाता है, मेघालय बनाता है, त्रिपुरा बनाता है और मिजोरम बनाता है, ठीक है।
इंडिया की एक जो रिवर है यहाँ से ओरिजिनेट होती है सिक्किम के पास से और फ्लो करती हुई यहाँ पे आती है और जमुना से मिलती है, यानी ब्रह्मपुत्रा से आके मिलती है। इस रिवर को हम लोग बोलते हैं तीस्ता रिवर, ठीक है, याद रखिएगा तीस्ता रिवर है, आईएएस के एग्जाम में भी कई बार पूछा गया है। तो ओरिजिनेट ये इंडिया में होती है, ना कि ये नेपाल में होती, ये भी बात याद रखिएगा, ठीक है। और ये जमुना में जाके बीचों बीच ये फ्लो करती है। अब ये जो तीस्ता रिवर है इसका क्या डिस्प्यूट है, इंडिया और इसका डिस्प्यूट है, ठीक है। इसमें क्या हुआ है कि इसमें जो 39% जो वाटर है वो इंडिया को दिया जाएगा और 25% जो वाटर है वो बांग्लादेश को दिया जाएगा। अब बाकी अभी तक कुछ भी अलॉट नहीं किया गया, ठीक है, ये दो पॉइंट याद रखिएगा। फिर इसमें और भी प्रोजेक्ट बना रहा है इंडिया का। इंडिया का बांग्लादेश के साथ बहुत ही अच्छा रिलेशन है जब से ये शेख हसीना है यहाँ की प्रधानमंत्री। अब ये कौन से दो प्रोजेक्ट बना रहा है, जैसे कि और भी प्रोजेक्ट हैं लेकिन ये दो बहुत महत्वपूर्ण हैं। जैसे एक रूपपुर न्यूक्लियर पावर प्लांट है, रूपपुर न्यूक्लियर पावर प्लांट है, जिसमें तीसरा जो कंट्री है जो इनकी मदद कर रहा है वो है रशिया, ठीक है, रशिया है और इंडिया, ये दोनों मिलके जो है रूपपुर न्यूक्लियर पावर प्लांट बना रहे हैं। एक और है Rampal power plant. Rampal power plant में इंडिया ही अकेले बांग्लादेश की मदद कर रहा है, हेल्प कर रहा है, ठीक है। इस तरह से इंडिया ने डायरेक्ट इनडायरेक्ट बहुत सी यहाँ पे जो है हेल्प करी, जैसे ट्रेन चलाई थी, ट्रेन के थ्रू इन्होंने जो है हेल्प कर रहा है इंडिया। तो इंडिया का बांग्लादेश के साथ बहुत अच्छा रिलेशन है, ठीक है। आगे हम बात करते हैं चाइना की। तो चाइना में सबसे पहले जो प्रेसिडेंट है वो है जी जिनपिंग। ऑफिशियल लैंग्वेज यहाँ पे मैंडरिन है, ठीक है, ऑफिशियल लैंग्वेज याद रखिएगा। स्टेट प्रोविंसेस यहाँ पे 26 है, इंडिया से कम है। कैपिटल जो है बीजिंग है, करेंसी रेनमिनबी भी है, युआन भी चलती है, ठीक है। ये करेंसी को लेकर यूएसए से एक बार वॉर भी हो चुकी है। वॉर कैसे हुई, ट्रेड वॉर भी हुई है। इन्होंने अपनी करेंसी की जो वैल्यूज़ है डिवॉल्यूशन कर दिया था, अपनी करेंसी की वैल्यू घटा दी थी। इसी वजह से यूएसए ने जो है इनके उनको जो है यूएन में बात भी रखी। नेशनल गेम यहाँ पे टेबल टेनिस है, ये याद रखिएगा। नेशनल बर्ड जो है रेड क्राउन क्रेन है। अच्छा, भारत में कौन सा नेशनल गेम है, तो वो हॉकी है। नेशनल फ्रूट यहाँ पे कीवी फ्रूट है। नेशनल ट्री यहाँ पे जो है मैदरन हेयर करके है। नेशनल फ्लावर यहाँ पे ब्लू वाटर लिली है। नेशनल एनिमल कौन सा है, तो जियंट पांडा है। लॉन्गेस्ट रिवर कौन सी, तो येंजी रिवर लॉन्गेस्ट रिवर है, ठीक है। आगे बात करें इसी में तो बाउंड्री कौन कौन से बनाता है, तो जम्मू कश्मीर बनाता है बाउंड्री, यहाँ पे इंडिया का स्टेट, हिमाचल प्रदेश बनाता है, सिक्किम बनाता है, उत्तराखंड बनाता है और अरुणाचल प्रदेश बनाता है, ठीक है। तो ये इतने पांच राज्य हैं जो कि इससे बाउंड्री बनाते हैं। इनके बारे में भी जान लेते हैं भारत का कैसा रिलेशन है। यहाँ की जो पार्लियामेंट उसको नेशनल असेंबली बोलते हैं, जिसमें 2980 मेंबर्स हैं, ठीक है। बॉर्डर यहाँ पे जो बनाता है वो मैकमोहन लाइन है। एक और बॉर्डर बनाता है, उसके बारे में भी मैं आगे आपको बताऊंगा, ठीक है।
तो ये जो बॉर्डर बनाता है, ये जो हिस्सा है तिब्बत का हिस्सा है, ये जो है ऑक्यूपाइड करा है चाइना ने, ठीक है, इसको ज़बरदस्ती ऑक्यूपाइड किया है। और ये जो जिंगजियान हिस्सा है, ये वीगोर एक यहाँ पे ट्राइब है, मुस्लिम ट्राइब, उनसे जो है यहाँ पे रखा जाता है, ठीक है, उनको ये बॉर्डर बनाता है ये हिस्सा जम्मू कश्मीर से। अगर हम इनका रिलेशन देखें इंडिया का, तो इनका तीन तरह से डिस्प्यूट होता है। वेस्टर्न साइड डिस्प्यूट है, सेंट्रल साइड डिस्प्यूट है और जो है ईस्ट साइड डिस्प्यूट है। आप बात को समझिए, वेस्टर्न साइड कहाँ पे, ये वेस्टर्न साइड आता है, ठीक है, ये वेस्टर्न साइड है। अगर हम बीच में बात करें ईस्ट सेंट्रल साइड, तो ये सेंट्रल साइड का ये डिस्प्यूट है। और अगर ईस्ट की बात करें तो अरुणाचल प्रदेश पूरा डिस्प्यूट है। अब इसको समझते हैं क्यों ऐसा डिस्प्यूट है, क्या है इसमें। तो सबसे पहले 1962 में जब चाइना से लड़ाई हुई थी, हमारी वॉर हुई थी 1962 में, तो इन्होंने क्या किया था, ये हमारा हिस्सा जो है ये इन्होंने ऑक्यूपाइड कर लिया, जिसको एलएसी बोला जाता है, ठीक है। अब ये ऑक्यूपाइड किया, साथ ही साथ जो है इसमें जो प्लेन्स आते थे, इसमें तीन तरह के जो प्लेन पाए जाते हैं, एक देपसांग प्लेन है, ठीक है, सोडा प्लेन है और ती लेंगे प्लेन है, ये तीन प्लेन है इन्होंने ऑक्यूपाइड किया, ठीक है। साथ ही साथ जो है ये हिस्सा, यहाँ पे एक लेक है, बहुत बड़ी लेक है जो बॉर्डर क्रिएट करती है, पोंगोंग लेक है, पोंगोंग लेक है, ठीक है। ये लेक भी इन्होंने ऑक्यूपाइड कर लिए। यहाँ पे भी एक लेक है जिसको जो है सुमुरूरी लेक है, ठीक है, ये भी ऑक्यूपाइड कर लिया। ये जो पोंगोंग है ये यूनेस्को में शामिल है, ठीक है। अब ये यूनेस्को में तो शामिल है, लेकिन ना इंडिया की तरफ से ना जो है चाइना की तरफ से शामिल है, ठीक। यही जो यहाँ का हिस्सा है लद्दाख का लेक है, ये अभी हाल ही में यूनियन टेरिटरीज भी बनाया गया है। अगर हम बात करें इस हिस्से की, तो ये जो है पाकिस्तान ने चाइना को गिफ्ट में दे दिया है, ठीक है। ये हिस्सा मतलब हमारा ही हिस्सा है और हमारा हिस्सा किसी और को गिफ्ट में दे दिया, तो इसको लेकर अभी भी हाल ही में बहुत ज़्यादा डिस्प्यूट हुआ है, ठीक है। जो कि यहाँ पे शियोक रिवर है वो और, और ज़्यादा चाइना के जो पीपल्स आर्मी है वो और ज़्यादा क्लोज आ गए, ठीक है, इस पोर्शन में। तो ये अक्साई चीन का पोर्शन है, ये जो ये वाला है इसको बोलते हैं सक्स गेम वैली, ठीक है। यहाँ पे लिखा हुआ है सक्स गेम वैली करके। ये हिस्सा जो है ये भी इंडिया का ही है, ये डिस्प्यूटेड है और अक्साई चीन वाला है। यहाँ से इनकी आर्मी जो है पूरी तरह से अंदर की तरफ बढ़ रही है। अब आगे बात करते हैं इसका जो सेंट्रल वाला हिस्सा है, यानी ये इसकी अगर हम लोग बात कर रहे हैं, यहाँ पे सेंट्रल में क्या है, हमारा कोई डिस्प्यूट नहीं है, लेकिन ये किसका डिस्प्यूट है, ये बंग इसका भूटान का सॉरी डिस्प्यूट है, ठीक है, जिसको हम लोग डोकलाम के नाम से जानते हैं। ये चाइना इसको डोंगलोंग कहता है, ठीक है। ये डोकलाम कौन कहते हैं, ये बोलते हैं इंडिया के लोग और जो है भूटान के लोग। ये क्या है, इसमें इन्होंने रोड कंस्ट्रक्ट कर दी है, एक रोड का निर्माण कर दिया गया है यहाँ पे, जिसके वजह से भूटान ने जो है इंडिया से हेल्प मांगी है। इंडिया हमेशा हेल्प करता है, ठीक है। जैसे कि नेपाल में अभी जब भूकंप आया था, अर्थक्वेक आया था, तो मैत्री ऑपरेशन चलाया था, वहाँ पे हेल्प किया था। सबसे पहले इंडिया की आर्मी नेपाल में पहुँची थी, ठीक है। तो इसी तरह से भूटान में भी जो हेल्प है वो इसने इंडिया गवर्नमेंट से मांगी है, तो इंडियन गवर्नमेंट इसको हेल्प कर रही है। इसका सेंट्रल का ये जो हिस्सा है सिक्किम को, ये पहले सिक्किम को चाइना समझता था कि ये इंडिया के पोर्शन में नहीं आता, लेकिन इसको बाद में, वैसे भी सिक्किम बाद में ही ऐड हुआ था, ठीक है। तो अब ये समझता है, अब इस मानने लगा है कि जो सिक्किम है ये इंडिया के पोर्शन में है, ठीक। ये जो है यहाँ पे जो है इसका एक डिस्प्यूट एरिया है, जिसकी वजह से इसने रोड को कंस्ट्रक्ट कर दिया है। यहीं पे ही एक वो फेमस सेंचुरी है मानस, ठीक है। अगर हम ईस्ट की बात करें, ठीक है, सेंट्रल की तो हो गई, ईस्ट सेक्टर की बात करें तो ये बहुत ज़्यादा डिस्प्यूटेड है। इसको अरुणाचल प्रदेश को पहले बोला जाता था NEFA, North Eastern Frontier Agency, NEFA बोला जाता था, ठीक है। तो ये नेफा जो बोला जाता था, ये सोचता है चाइना कि ये पूरा जो है चाइना का ही पोर्शन है, अरुणाचल प्रदेश को पूरा चाइना अपना बताता है। यहाँ पे एक प्लेस है जिसको हम लोग बोलते हैं तावांग, ठीक है। तावांग एक बहुत फेमस प्लेस है जहाँ पे बुद्धिस्ट डिसीजन जो होते हैं, बहुत बड़े जो डिसीजन लिए जाते हैं बुद्ध को लेकर, वो डिसीजन यहाँ पे लिए जाते हैं। और आपको पता है पूरे चाइना में जो है कौन सा रिलीजन है, तो एक ही रिलीजन है बुद्धिस्ट, ठीक है। उसमें भी जो है यहाँ पे कौन सा यान है, तो यहाँ पे आपको पता ही होगा कि आपने गौतम बुद्ध के बारे में पढ़ा होगा। यहाँ पे दो तरह के यान थे, महायान, हीनायान, ठीक है, हीनयान था, सॉरी। तो हीनयान वो थे जो बुद्ध की मतलब जो प्रतिमा थी, जो मूर्ति थी, उसकी पूजा नहीं करते थे, लेकिन जो महायान थे वो पूजा करते थे। तो महायान यहाँ पे बसते हैं। यहाँ पे आप देखिएगा कभी भी बहुत बड़ी बड़ी बुद्ध की प्रतिमा है जिससे जो है ये लोग पूजा करते हैं, ठीक है। तो ये जो पोर्शन है, जो डिसीजन है, मैंने बताया वो यहाँ पे लिए जाते हैं तावांग में। जो दलाई लामा है वो सब जो है यहीं पे ही बैठते हैं अरुणाचल प्रदेश में, ठीक है। तो यहाँ से जो डिसीजन होते हैं ये इसको जो है पूरा ऑक्यूपाइड करना है, कैप्चर करना है चाइना को, ठीक है। इसी वजह से ये जो है अरुणाचल प्रदेश में आए दिन जो है अपनी अट्रैक्शन या ऐसा कुछ शो करता रहता है, ठीक। तो ये भी आपको बात क्लियर हो गई होगी कि क्या-क्या जो है यहाँ पे डिस्प्यूटेड है। अगर हम बात करें, अभी हमने बोला था कि आपसे कौन-कौन सी लाइन है जिनको बॉर्डर मतलब बनाते हैं, तो एक है जॉनसन लाइन, ये आपको कहीं पे भी नहीं मिलेगा। जॉनसन लाइन है जो इस साइड में आता है, ये जॉनसन लाइन बॉर्डर कहलाता है, ठीक है। अक्साई चिन की वजह से ये फेमस है, तो जॉनसन लाइन जो है छुप जाता है, पता ही नहीं चलता कि जॉनसन सीमा कहाँ पे। और दूसरा आ जाता है मैकमोहन लाइन है। मैकमोहन लाइन यही जो अरुणाचल प्रदेश में, इसको मैकमोहन लाइन बोलते हैं, ठीक है। यहाँ से ही ब्रह्मपुत्रा रिवर का ओरिजिन होता है मानसरोवर से, और जो है फ्लो करते हुए जो है इंडिया में आती है अरुणाचल प्रदेश के थ्रू, ठीक है। यहाँ पे एक पास है जिसको हम लोग नाथुला पास बोलते हैं, जो कि बहुत फेमस है। बोमडीला पास है जो कि ठीक यहाँ पे बोमडीला पास है दे रखा है हमारा। ये जो ब्रह्मपुत्रा रिवर ओरिजिन करती है, इस पे पहले कोई डैम नहीं बना था, लेकिन अभी हाल ही में जो है दो हज़ार में एक डैम कंप्लीट किया है जिसको चाइना वाले बोलते हैं जेंगमू डैम, ठीक है। ये दुनिया का सबसे बड़ा डैम है, हाईएस्ट मतलब एल्टीट्यूड पे है, सबसे ऊंचा है डैम ये जेंगमू डैम है, जो कि चाइना ने बना दिया। अब इसके बनाने से जो है हमारे ऊपर ये खतरा हो गया कि जो पानी मिल रहा है अरुणाचल प्रदेश को ब्रह्मपुत्रा के थ्रू, वो पानी अब रुक जाएगा, ठीक है, क्योंकि डैम, डैम बनने से क्या होता है, डायरेक्शन चेंज भी हो जाती है। तो ये इन्होंने ऐसे पांच डैम यहाँ पे बना दिए हैं चाइना ने, ठीक है। तो ये जेंगमू डैम है, ये फेमस डैम है, इसके बारे में ही आप याद रखिए, बाकी और डैम इतने फेमस नहीं है। ये जो रिवर है, अगर यहाँ से पानी इन्होंने डाइवर्ट कर दिया तो हम लोग का जो इस पर सबसे बड़ा जो आइलैंड है इंडिया का, कौन सा आइलैंड है, माजुली आइलैंड है, जो रिवर का सबसे बड़ा आइलैंड है, ये एक तरह से आइलैंड भी गायब हो जाएगा, ठीक है। तो ये ये डिस्प्यूट है जो यहाँ पे है, जो इंडिया के साथ इसने कर रखे हैं चाइना ने। आगे बात करते हैं हम लोग डोकलाम इशू क्यों इतना ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। डोकलाम इशू इसलिए इम्पोर्टेंट है क्योंकि यहाँ पे एक तो रोड कंस्ट्रक्ट करा दी गई है, ठीक, ऊपर से ये डोकलाम को ये डोंगलोंग रीजन बोलता है, ये कहता है कि ये मेरा रीजन है, वैसे है तो ये भूटान का रीजन, ठीक है। ऊपर से यहाँ पे जो आर्मी है उन्होंने जो है इंडियन बैंकर बंकर जो है उसको उड़ा दिया था, ठीक है, तबाह कर दिया था, जो इंडियन आर्मी के बंकर था, ठीक। दूसरा ये इसने यहाँ से जो हम लोग की जो यात्रा होती है कैलाश मानसरोवर की तरफ, तो वो इसने चाइना ने जो यहाँ पे बंद करा दिया था इस जगह, ठीक है। तो जिसके वजह से जो पिलग्रिम जो ट्रैवल हैं वो यहाँ से नहीं जा पाते हैं। अब उन्हें एक नया रास्ता वैसे इंडियन गवर्नमेंट ने दिया, वो कौन सा रास्ता है, तो वो है नेपाल का बॉर्डर है, जिसको आप जो है अच्छे से जानते हैं लेपू लेक, ठीक है। लेपू लेक वो रास्ता जो उत्तराखंड से होता हुआ जो है मानसरोवर जाता है, लेकिन उसमें भी एक डिस्प्यूट है जो हमारा नेपाल के साथ हो गया है। ये हिंदी में है, जो लोग English में नहीं पढ़ना चाहते वो लोग हिंदी में पढ़ सकते हैं वीडियो को पॉज करके। आगे बात करते हैं कि 2020 में उसने क्या किया है। तो पहले जो है ये यहाँ तक इसकी सीमा हुआ करती थी, ठीक है, फिर उसके बाद इसने इसको बढ़ा के कहाँ तक कर दिया है, अब यहाँ तक कर दिया। शियोक रिवर जहाँ फ्लो करती है यहाँ तक जो है चाइना के लोग आ गए, आर्मी आ गई सॉरी। तो ये जो शियोक रिवर है ये इंदस की ट्रिब्यूटरीज है, ठीक है, इंदस रिवर की क्या है, ये ट्रिब्यूटरीज है, ठीक है। तो जिसके वजह से जो है ये भी एक बहुत ज़्यादा हाईलाइटेड है। इसको हम लोग गैलवन घाटी या गैलवन रिफ्ट या रिवर भी बोलते हैं। ये गैलवन रिवर यहाँ पे फ्लो करती है। तो चाइना पहले यहाँ तक था, ठीक है, फिर इसने 2020 में अपने 3 किलोमीटर और आगे आ गया, ठीक। इस तरह से जो है आ, ये ऐसा कर रहा है। आगे बात करते हैं हम लोग चाइना के साथ और भी जो है यहाँ पे डिस्प्यूट हैं। जैसे पहला है कि एनएसजी और यूएनएस सी में जो है इंडिया का बहुत ज़्यादा विरोध कर रहा है चाइना, ठीक है, वो चाहता ही नहीं कि इंडिया इसमें शामिल हो। दूसरा ये है कि ये इंडिया ही इसका अपोजिशन कर रहा है वन बेल्ट वन रोड। क्यों कर रहा है? क्योंकि जो है ये अपना या तो पैसे से या फिर जो है किसी और के थ्रू कंस्ट्रक्ट कर रहा है, ज़्यादातर तो पैसे से। जैसे इसने श्रीलंका में हम्बनटोटा पोर्ट ले लिया है, अब इसने हाल ही में अभी सुनने में आया है कि 500 मिलियन जो है इसने खर्च करेगा, किससे देगा? बांग्लादेश को देगा। बांग्लादेश को भी जो है वन बेल्ट वन रोड में शामिल कर रहा है। धीरे धीरे करके इसने इंडिया के जितने भी नेबर कंट्रीज है उनको शामिल कर रहा है। जैसे अभी बांग्लादेश ही बस बचा था, बांग्लादेश को भी जो है इसने एक समझौता रखा हुआ है, एक प्रस्ताव रखा हुआ है, प्रपोजल रखा हुआ है। दूसरा ये है कि इंडिया जो है यूएसए के साथ स्ट्रांग होकर इसको लड़ सकता है। जैसे एक है क्वाड, क्वाड ग्रुप है, ठीक है। क्वाड ग्रुप क्या हुआ, इसमें जी फोर टाइप, जी फोर जो है ऑर्गेनाइजेशन इसमें शामिल है। जैसे इंडिया शामिल है और ऑस्ट्रेलिया भी है और जापान है, ठीक है, और प्लस यूएसए, ये चार देश इसमें शामिल हैं, ताकि जो है चाइना की जो इतनी ज़्यादा एक्सपेंशन हो रहा है उसको रोका जा सके, ठीक है। अब तो बाइकआउट हो गया है, चाइना के गुड्स यूएसए में भी बाइकआउट किए जा रहे हैं। इंडिया ने भी जो है इनके 118 जो एप्लीकेशन है उसको बैन कर दिया गया है, उस और साथ ही साथ उससे पहले 69 एप्लीकेशन और बैन कर चुका है, ठीक है। एक दू चौथा जो डिस्प्यूट है वो है तिब्बत का, दलाई लामा का डिस्प्यूट है, ठीक है। वो पूरा तिब्बत जो है कैप्चर कर चुका है ज़बरदस्ती, एक ये डिस्प्यूट है। और एक और पांचवा डिस्प्यूट है, इशू है मसूद अजहर जो टेररिस्ट है, उसको पूरा जो है बगावत दे रहे हैं, कौन? ये चाइना दे रहा है, ठीक है। ये इसी तरह से नॉर्थ कोरिया में भी जो है, जो वहाँ के किंग है उनको भी इस तरह से ही हेल्प करता है। अगर हम बात करें पाकिस्तान की, तो पाकिस्तान में पहले जनरल ओवरव्यू देख लें। जैसे कि यहाँ के जो राष्ट्रपति हैं वो हैं आरिफ अलवी हैं, प्राइम मिनिस्टर यहाँ पे इमरान खान है, ऑफिशियल लैंग्वेज यहाँ पे उर्दू English है, स्टेट प्रोविंसेस यहाँ पे जो है चार प्रोविंसेस है, कैपिटल इस्लामाबाद है, करेंसी पाकिस्तानी रूपी चलता है, नेशनल गेम यहाँ पे हॉकी है, नेशनल बर्ड यहाँ पे चुक्कर है, ठीक है, नेशनल फ्रूट यहाँ पे मैंगो है इंडिया की तरह, नेशनल ट्री यहाँ पे देवदार है, नेशनल एंथम क्योमी है, ठीक है, हाईएस्ट पीक यहाँ पे के टू है। अब ये के टू कैसे हो गया, इन्होंने काराकोरम रेंज जो है ऑक्यूपाइड कर गए, वहाँ पे एल ओ सी है जिसके वजह से ये के टू आता है। वैसे यहाँ पे और भी रेंजेस आती हैं, जैसे सबसे ऊपर से अगर हम नॉर्थ से बात करें तो एक हिंदुकुश आता है, आपने नाम सुना होगा हिंदुकुश, ठीक है, ये भी हिमालय का ही पार्ट है हिंदुकुश। फिर उसके बाद यहाँ पे नीचे एक पाकिस्तान में आ जाता है सुलेमान, सुलेमान रेंज आ जाती है, ठीक है, सुलेमान रेंज। उसके बाद सबसे नीचे जो है बात करें तो एक आ जाता है किरथर, ठीक है, किरथर, ये पोर्शन आ जाता है। यानी ये चार रेंज यहाँ पे आती हैं जो अफगानिस्तान से जो है बॉर्डर बनाती हैं। अगर हम बात करें यहाँ पे पासेस की, तो एक पास है गोलन पास है, यहाँ पे गोलन पास है, इसी को यहाँ पे बोलते हैं हम लोग स्वेट वैली बोलते हैं, ये पाकिस्तान में स्वेट वैली बोलते हैं, ठीक है। और इसके स्वेट वैली के अलावा गोलन है, एक यहाँ पे बोलन पास भी है, गोलन के साथ बोलन पास है, किरथर पास भी है, यहीं पे ही है नीचे किरथर जहाँ पे वहीं पे किरथर पास है, ठीक है। अगर हम यहाँ पे ये स्वेट वैली अगर ये बंद कर दे तो यहाँ पे जो पाकिस्तान में जितना भी टेररिस्ट एक्टिविटीज़ होता है वो ब्रेक हो जाएगा। यानी अफ़गानिस्तान की सीमा जितना भी सुन, ये जो अफ़गानिस्तानी टेररिस्ट हैं, पाकिस्तानी टेररिस्ट है, ये सब यहीं पे ही होता है, स्वेट वैली के पास होता है, ठीक है। यहीं से ये आते जाते ये एक तरह से एंट्री पास बन गया है। अब इसमें और भी चीज़ जान लेते हैं पाकिस्तान के बारे में। तो यहाँ पे एक शहर है जिसको हम लोग बोलते हैं कित्था, नाम कभी सुना होगा आपने, कित्ता करके इसका नाम है। ये फेमस है पाकिस्तान में कोल के प्रोडक्शन के लिए। एक है मियाल, मियाल है और एक है सुई। ये नेचुरल गैस के लिए प्रोडक्शन, नेचुरल गैस प्रोडक्शन के लिए फेमस है, ठीक है। अगर हम बात करें पाकिस्तान को बोला जाता है कैनाल का देश, मतलब लैंड ऑफ कैनाल ये बोला जाता है पाकिस्तान को। बांग्लादेश को क्या बोला जाता है? बांग्लादेश को लैंड ऑफ रिवर बोला जाता है, क्योंकि वहाँ पे रिवर बहुत ज़्यादा है, ठीक है। आगे बात करते हैं पाकिस्तान से हमारा कैसा रिलेशन है, ठीक है। तो पाकिस्तान से हमारा बहुत ज़्यादा हीट वाला रिलेशन है, ठीक है। आए दिन एक्टिविटीज़ होती रहती है जम्मू कश्मीर में। एक तो जम्मू कश्मीर में ऑक्यूपाइड कर लिया है पाकिस्तान ने, ठीक है। तो ये जो सियाचिन वाला ग्लेशियर है, स्लैश सियाचिन ग्लेशियर, ये भी ऑक्यूपाइड कर लिया था, लेकिन इंडियन आर्मी जो है एक ऑपरेशन चलाया था मेघदूत, उसके थ्रू जो है सियाचिन ग्लेशियर और उसके ऊपर जो इंदिरा पॉइंट है वो भी जो है कैप्चर कर लिया था पाकिस्तान के थ्रू। यहाँ पे जो लॉन्गेस्ट रिवर है वो है इंदस रिवर, लॉन्गेस्ट है। रिलीजन इस्लाम है, पार्लियामेंट को नेशनल असेंबली बोला जाता है। बॉर्डर रेड क्लिफ लाइन है, ठीक है, ये पूरा रेड क्लिफ लाइन का बॉर्डर आता है। और यहाँ पे जो स्टेट है गुजरात है, राजस्थान है, पंजाब और जम्मू कश्मीर। हरियाणा कहीं से भी बॉर्डर नहीं बनाता, ये बात याद रखिएगा, ठीक है। आगे इसी में बात करते हैं डिस्प्यूटेड इंडिया का। तो सबसे पहले यही है जम्मू कश्मीर डिस्प्यूटेड है, सियाचिन ग्लेशियर है, मैंने बताया मेघदूत ऑपरेशन चलाया था, ठीक है। ये ऑपरेशन के थ्रू सियाचिन ग्लेशियर और जो इंदिरा पॉइंट है, जो हाईएस्ट पॉइंट है नॉर्दर्न का, वो जो है कैप्चर किया था भारत ने। ये कहाँ पे है? तो ये ओरिजिन क्या, नुब्रा रिवर जो ओरिजिन होती है उसी पे जस्ट ऊपर है, ठीक है। अगर हम इसमें बात करें कि इनका जो डिस्प्यूट है गुजरात साइड, ये तो मैंने जम्मू कश्मीर का बता दिया, ये डिस्प्यूट है जो पाकिस्तान ऑक्यूपाइड किया हुआ है एलओसी, ठीक है। जो गुजरात का डिस्प्यूट है, यहाँ पे सर क्रीक और कोरी क्रीक और खोरी क्रीक ऐसे करके नाम होंगे, ठीक है। ये जो है पाकिस्तान बताता है कि ये उसका हिस्सा है, ये मार्शी लैंड है। यहाँ पे पेट्रोलियम और नेचुरल गैस के बारे में अभी ज़्यादा जानकारी हुई है अभी हाल ही में, और ये फिशिंग एरिया भी है। तो यहाँ पे ये दो चीज़ें जो अभी हाल ही में जो है पता चला है कि लार्जेस्ट अमाउंट में पेट्रोल भी है, फिशिंग भी है, और इसको जो है पाकिस्तान अपना बताता है, ठीक है। ये भी एक डिस्प्यूट का मुद्दा है।
अब बात करते हैं हम नेपाल की, ठीक है। तो नेपाल में जो प्रेसिडेंट है वो हैं विद्या देवी भंडारी। देखिए दोस्तों, इसमें हम सिर्फ नेबर कंट्री के बारे में बात कर रहे हैं, इससे रिलेटेड और भी जो जानकारी है जैसे नेपाल के अंदर है या पाकिस्तान के अंदर है, वो मैं जब वेस्ट एशिया, एशिया जब मैं पढ़ाऊँगा तब उसमें मैं डिटेल में आपको बताऊँगा। इसमें सिर्फ आप थोड़ा बहुत ओवरव्यू जो है जान लीजिए, जैसे जो मैंने बताया ये थोड़ा बहुत है, ठीक है, जो नेबर्स कंट्री के बारे में। अब बात करते हैं नेपाल में, तो नेपाल में आ जाता है प्रेसिडेंट जो बी डी भंडारी है, प्राइम मिनिस्टर है शर्मा जी, ठीक है। और यहाँ की जो लैंग्वेज है वो है नेपाली, स्टेट सेवन है, ठीक है। यहाँ पे कैपिटल कौन सी है तो काठमांडू है, जो कि सार्क का भी जो है एक तरह से कैपिटल मतलब हेडक्वार्टर है सार्क का। करेंसी या नेपाली रुपीस चलती है। नेशनल गेम वॉलीबॉल है, ये याद रखिएगा, ठीक है। नेशनल बर्ड जो है हिमालयन मोनल है, नेशनल एनिमल काउ है, नेशनल ट्री फिकस है, national flower rhododendron, highest peak है माउंट एवरेस्ट है, लॉन्गेस्ट रिवर करनाली है। पार्लियामेंट को यहाँ पे बोलते हैं नेशनल असेंबली, ठीक है। अब इसमें जो है जो डिस्प्यूटेड है वो सबसे बड़ा है काली रिवर है। काली रिवर जिसको हम लोग शारदा रिवर बोलते हैं, ठीक है। ये लोग क्या बोलते हैं, काली रिवर बोलते हैं, ठीक। यही जो शारदा रिवर है ये यूपी तक आती है, ठीक है। ये जो शारदा रिवर का क्या डिस्प्यूट है, आपने सुना होगा एक एक्सरसाइज भी होती है, जैसे बहुत सी एक्सरसाइज होती है यहाँ पे होती है, पिथौरागढ़ करके है, सॉरी इसका मिस्टेक हो गया स्पेलिंग, ये है पिथौरागढ़। तो ये जो एक्सरसाइज है इसको यहाँ तक, ये जो ये जो प्लेस है इसको जो है नेपाल अपना मानता है। नेपाल कहता है कि ये जो है हमारा क्षेत्र एरिया है, ठीक है। और ये जो काली रिवर है, काली रिवर को ये बोलता है ये नेपाल से ओरिजिनेट होती है, ये नेपाल जहाँ जहाँ इंडिया में फ्लो करती है वो सब एरिया हमारा, यानी कि अगर शारदा जो रिवर है वो यूपी में फ्लो करती है तो वो कहता है वो हमारा है, ठीक है। यहाँ पे इंडिया ये क्यों इतना डिस्प्यूटेड है, क्योंकि इंडिया ने यहाँ पे एक रोड कंस्ट्रक्ट कर ली, क्योंकि हमें नेपाल ने जो है ट्रांजिट पास दिया नहीं मानसरोवर जाने के लिए। तो यहाँ पे जब से इंडिया ने नेपाल ये रोड कंस्ट्रक्ट करी है तब से जो है ये हिस्सा बहुत ज़्यादा डिस्प्यूटेड हो गया है। नेपाल कहता है कि आइए मीटिंग कर लीजिए, यहाँ पे देख लीजिए कि यहाँ पे जो बॉर्डर है, जो यहाँ पे हिस्से हैं वो हमारे हैं, लेकिन इंडिया कहता है हाँ मीटिंग करेंगे, लेकिन इंडिया मीटिंग नहीं कर रहा है। ये कब से ऐसा है तो ये आपको मैं बता दूं कि सन 1814 में जो इंडो नेपाल वार हुई थी, आपने सुना होगा इंडो नेपाल वार, ठीक है, उसमें जो है ये बाउंड्री बनाई गई थी, क्रिएट करी गई थी, ठीक है। ये एक बाउंड्री जो थी उस टाइम वेरन मतलब सॉरी हेस्टिंग नाम के थे, ठीक है, गवर्नर जनरल, उन्होंने ये क्रिएट किया था। तब से ये डिस्प्यूटेड एरिया चलता चला जा रहा है काली रिवर को लेकर, ठीक है।
और अगर बात करें दूसरा क्या है तो मधेशी ट्रेडर्स का है। नेपाल कहता है कि आपके ये जो मधेशी ट्रेडर्स हैं ये हमारे यहाँ जो है बहुत ज़्यादा हैं, इनको आप, ये इंडियन ओरिजिन है, इनको आप जो है अपने देश में बुलाइए, ठीक है। दूसरा कोसी रिवर का भी है। कोसी रिवर में अभी हाल ही में नेपाल ने जो है नेशनल पावर प्लांट बनाया है, इसी के ऊपर बनाया हाइड्रो पावर प्लांट, ठीक है। ये जो हाइड्रो पावर प्लांट बनाया है ये जो है बिहार को लेकर डिस्प्यूट एरिया क्रिएट हो गया, क्योंकि कोसी का पानी एकदम से छोड़ देता है नेपाल तो बिहार में फ्लड आ जाता है, ठीक है। नेपाल में और भी जो वहाँ पे रिवर्स हैं, ठीक है, और भी वहाँ पे जो माउंटेन्स हैं, इन सब का भी जो है एक तरह से डायरेक्ट इनडायरेक्ट डिस्प्यूट इंडिया से होता रहा है, ठीक है। आगे इसी में बात करते हैं हम लोग म्यांमार के बारे में। तो म्यांमार के प्रेसिडेंट का नाम है विन मिन, प्राइम मिनिस्टर का नाम है ऑन सॉन्ग सी, जिनको नोबेल प्राइज़ मिला भी था और रोहिंग्या की वजह से ये नोबेल प्राइज़ छीन भी किया। नेशनल एंथम है काबा मा कई, ऑफिशियल लैंग्वेज है बर्मीज, नेशनल एनिमल्स है टाइगर, कैपिटल है जो है नेपी में दो, करेंसी बर्मीज कैत है, नेशनल गेम है can ball है, ठीक है, नेशनल बर्ड है ग्रे पीकॉक, ठीक। न, यहाँ पे जो है आप देखिए, यहाँ पे रोहिंग्या ट्राइब्स का बहुत ज़्यादा जो है यहाँ पे एक मिशन भी चलाया गया इनको मिटाने का, ये क्योंकि रोहिंग्या बांग्लादेश से हैं, इसी वजह से जो है एक ऑपरेशन भी चला, लेकिन इनको सेव करने इंडिया ने ऑपरेशन चलाया था इंसानियत। हमारा म्यांमार से पॉजिटिव रिलेशन है, कोई लड़ाई और कोई ऐसा नहीं है। यहाँ पे नेशनल बाउंड्री क्रिएट करता है इंडिया, इस वजह से और डिस्प्यूट नहीं हुआ, ठीक है। यहाँ पे जो नेशनल फ्रूट है, ठीक है, पदोक है, ठीक है, नेशनल ट्री है ग्रीन पी फाउल है, पार्लियामेंट है house of representative, highest peak यहाँ पे काकाबो राजी है, लॉन्गेस्ट रिवर जो है वो एरावती है, ठीक है। फेमस फेस्टिवल कौन सा है तो थिंग्यान है। कैसोन है, बॉर्डर जो बनाता है अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर और मिजोरम। नागालैंड से सबसे बड़ा बॉर्डर ये बनाता है, ठीक है। इसके बारे में आइए एकदम अच्छे से हम लोग अगली स्लाइड में बात कर लेते हैं। अब ये जो है यहाँ पे पटकाई भूमि है, ये नेशनल बॉर्डर यहाँ पे बनाता है, ठीक है। उसके बाद नागा हिल्स है, फिर उसके बाद मणिपुर हिल्स है, फिर उसके बाद जो है लोसाई हिल्स है, ठीक है। इस तरह से ये नेशनल बॉर्डर बनाता है। ये जो पटकाई भूमि है यहाँ पे बहुत फेमस रिवर ओरिजिनेट होती है चिनविन, जो कि एरावती में जाके मिल जाती है, ठीक है। एरावती हो गई, मैकोंग हो गई, ब्रह्मपुत्रा हो गया, इंदस हो गई, ये और सतलज हो गई, ये तीन चार रिवर ऐसी है जो मानसरोवर से ओरिजिन होती है। पटकाई भूमि के नीचे ही नागा हिल्स है, जिसकी हाईएस्ट पीक है सारामती, ठीक है, ये याद रखिएगा, सारामती इसकी हाईएस्ट पीक है, ठीक है। फिर उसके बाद जो है यहाँ पे एक रिवर ओरिजिनेट होती है नागा हिल से, ठीक है। ये जो बराक है ये ओरिजिनेट होती है मणिपुर से।
ये मणिपुर का हिस्सा है, कहलाता है, ठीक है। मणिपुर में भी जो है और भी यहाँ पे एक रेंज आ जाती है जिसको हम लोग बरेल रेंज बोलते हैं, ठीक है। जो हिस्सा है पेनिनसुलर इंडिया का बरेल रेंज है। ये जो हिस्सा है ये आपका कहलाता है, ये माउंटेन जो हिमालय माउंटेन है इनका हिस्सा है, हिमालयन रेंज है ये पूरा, ठीक है। यही है जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर को कट भी करती है। अगर आपसे पूछा जाए क्या ट्रॉपिक ऑफ कैंसर को हिमालय कट करता है, तो यही रेंज है जो कट करते अभी है। लुसाई हिल्स आया गया है, ठीक है। लुसाई हिल्स में एक माउंटेन है ब्लू माउंटेन, जो UPSC का फेवरेट है, अक्सर क्वेश्चन इसको पूछता है कि ब्लू माउंटेन कहाँ है, तो लुसाई हिल्स है, ठीक है। इसको जो है मीज़ो हिल्स भी बोलते हैं, यहाँ पे मीज़ो हिल्स भी पाई जाती है, तो ये बात भी आप याद रखिएगा, मीज़ो हिल्स है, लुसाई हिल्स है। केबुल लाम जॉय आपने नाम सुना होगा, लोकटक लेक है, ठीक है, मणिपुर में केबुल लाम जॉय, ये भी UPSC का बहुत फेमस क्वेश्चन है, अक्सर जो है पूछता, पूछता है ये। लोकटक झील भी याद रखिएगा, ठीक है, पहली ऐसी झील है जो कि फर्स्ट है और लास्ट है, जो कि कौन सी है, पानी के ऊपर है, एक लेक के ऊपर है, तो ये यूनेस्को में भी शामिल है, ठीक है। तो बायो डाइवर्सिटी के लिए भी ये बहुत ज़्यादा जाना जाता है। आपको मैंने बताया था गंगा और ब्रह्मपुत्रा जब मिलती है तो उसको मेघना बोलते हैं। ये रिवर है जो ब्रह्मपुत्रा अरुणाचल प्रदेश से होते हुए, अ, बांग्लादेश जाती है, ठीक है। फिर उसके बाद जो है यहाँ पे जो टीक के पेड़ पाए जाते हैं, जैसे कि टीक के पेड़ और कहाँ पाए जाते हैं, म्यांमार में भी पाए जाते हैं, ठीक है। लेकिन जो हमारे देश में जो टीक के पेड़ पाए जाते हैं वो ज़्यादातर म्यांमार की जो क्वालिटी है उससे अच्छे हैं, ठीक है। यही जो रेंज है ये नीचे चली गई है, यहीं पे आराकान योमा है, ठीक है, एक पेड योमा करके भी रेंज है यहाँ पे, आराकान योमा है जो कि अंडमान निकोबार में ऐसे सीधे चली जाए, जो कोको चैनल से जो है अलग करती। कोको चैनल याद रखिएगा, अंडमान निकोबार और, अ, म्यांमार को अलग करता है। यही प्लेस जो है इसको हम लोग रखैन स्टेट भी बोलते हैं। ये रोहिंग्या के लिए बहुत ज़्यादा फेमस है, रोहिंग्या टैब है। इंडिया ने ऑपरेशन इंसानियत चला के रोहिंग्या को सेव करा था, ठीक है। ये जो रखैन स्टेट है यहाँ से इंडिया डायरेक्ट जो है क्या कर रहा है, यहाँ से इंडिया अपना कोलकाता से डायरेक्ट कनेक्ट कर रहा है, जिसमें यहाँ पे जो पोर्ट है इसको बोलते हैं सिटवे पोर्ट, कभी नाम आपने सुना होगा सिटवे पोर्ट का नाम, ठीक है। ये यहाँ पे फेमस है, रखैन स्टेट के पास है। अब ऐसा क्यों कर रहा है, यहाँ पे पोर्ट क्यों बना रहा है, क्योंकि हमें बांग्लादेश ट्रांजिट पास नहीं दे रहा, बांग्लादेश जो है ट्रांजिट पास नहीं दे रहा है, जिस वजह से भारत जो है यहाँ कालादान रिवर है, कालादान मल्टी मॉडल प्रोजेक्ट है जो कि भारत यहाँ पे बना रहा है, इन्वेस्ट कर रहा है। तो हमें जब बांग्लादेश अगर ट्रांजिट पास देता तो हम लोग जो साउथ ईस्ट कंट्रीज़ हैं, साउथ ईस्ट यानी ये जो कंट्रीज़ हैं, म्यांमार है, थाईलैंड है, लाओस है, कंबोडिया है, वियतनाम है, ये सबको कनेक्ट करती हैं एशियन ऑर्गेनाइजेशन से, जिसका एक Bank है एशियन डेवलपमेंट Bank है, ठीक है। इंडिया चाहता है लुक ईस्ट पॉलिसी, ठीक है, इनको जो है अपने साथ चलने, क्योंकि कहीं ना कहीं ये लोग भी जो है एक तरह से आ, कह सकते हो सताए जा रहे हैं चाइना से, ठीक है। तो इस वजह से इंडिया जो है इनकी हेल्प करता रहता है, जैसे, जैसे वियतनाम को I N S cell कर दिया था, आगे बात करते हैं यहाँ पे कौन-कौन से दो ऑर्गेनाइजेशन है जिससे इंडिया कनेक्ट है साउथ ईस्ट एशिया कंट्री से। तो सबसे पहले है मेकोंग गंगा कॉरपोरेशन, जिसमें सिक्स कंट्रीज आती हैं। इनको आप याद कर सकते हो, एक इंडिया ही हो गई अपना देश, ठीक है, और बाकी जो है जैसे कि म्यांमार आ गया हमारा, ठीक है, उसके बाद कौन सा आ गया तो थाईलैंड आ गया, ठीक है, फिर उसके बाद जो है कंबोडिया आ जाएगा, फिर उसके बाद जो है लाओस आ जाएगा, लाओस के बाद जो है वियतनाम आ जाएगा। तो यहाँ पे जो है इंडिया इस तरह से इनसे जो है कनेक्ट हो रहा है। तो ये मेकोंग गंगा कॉरपोरेशन है जिसके बारे में मैंने आपको बता दिया। अब उसके बाद बात करते हैं बिम्स्टेक की। तो बिम्स्टेक में सिर्फ नेपाल और भूटान को छोड़ के बाकी जितने भी देश इसमें कनेक्टेड हैं वो सब जो है बाउंड्री बनाते हैं बे ऑफ बंगाल से। अब बात कर लेते हैं कौन कौन से हैं। तो सबसे पहले नेपाल लिख लेते हैं हम लोग, नेपाल है, फिर उसके बाद कौन सा है तो भूटान है, ठीक है। भूटान के बाद अगर बात करें तो श्रीलंका है जो कि बाउंड्री बनाता है किससे, बे ऑफ बंगाल से। फिर उसके बाद बात करें तो थाईलैंड है, ठीक है, सॉरी इसके पहले भी एक देश है, कौन सा, म्यांमार है, ठीक। फिर उसके बाद आ जाता है कौन सा देश आ जाता है तो इंडिया आ जाता है। तो ये कितने हो गए, एक दो तीन चार पाँच छः, ठीक है। और एक, एक और है कंट्री जो इसमें ही जो है अटैच है, बांग्लादेश। ये बांग्लादेश भी जो है इसमें कह रहे हैं सात कंट्रीज है जो इसमें जो है कनेक्ट करते हैं बिम्स्टेक को, ठीक। इंडिया सार्क को ज़्यादा नहीं करता है, इतना ज़्यादा प्रेफरेंस नहीं दे रहा है सार्क को। क्यों नहीं दे रहा है, उसके पीछे कारण यह है कि पाकिस्तान है, ठीक है, पाकिस्तान को भी प्रेफरेंस देनी पड़ेगी। असल में डब्ल्यू टी ओ का एक रूल है, ठीक है, अगर किसी को कुछ स्पेशलिटी देते हैं किसी ऑर्गेनाइजेशन, जैसे मान लेते हैं नेपाल को भारत ने जो है आ, कुछ डॉलर दिया या कुछ हेल्प करी, तो वो सभी को हेल्प करेगा, फिर सभी को हेल्प करेगा इंडिया, ठीक है। अगर नेपाल को करी वो सभी में बटेगा, इस तरह से आप समझ लीजिए। तो शार्क में अगर किसी देश को देता है इंडिया हेल्प करता है तो पाकिस्तान को भी करेगा जाएगा। हम लोग ने पाकिस्तान को जो है नो प्रेफरेंस फर्स्ट में जो है पाकिस्तान को इस लिस्ट से बाहर कर दिया, नो प्रेफरेंस फर्स्ट की लिस्ट से। ये एक डब्ल्यू टी ओ का ही जो है एक प्रपोजल है जो कि इन्होंने बताया था कि अगर किसी को प्रेफरेंस देते हैं तो उसमें टैक्स जो है ये सॉफ्ट टैक्स लगेगा, यानी आप इतना ज़्यादा टैक्स नहीं लगाओगे, जो इंपोर्ट एक्सपोर्ट टैक्स होता है वो सॉफ्ट लगेगा, कहने का मतलब ये है। आगे हम बात करते हैं दूसरे और कंट्रीज़ हैं जैसे कि भूटान है। भूटान से हमारा जो रिलेशन है वो एक तरह से कॉर्डियल रिलेशन है, ठीक है। कॉर्डियल मतलब होता है फ्रेंडशिप रिलेशन है हमारा भूटान और नेपाल से भी था, ठीक है। यहाँ के जो किंग है उनका नाम है ड्रक, यहाँ के जो प्राइम मिनिस्टर है उनका नाम है लुटे, ठीक है। यहाँ के जो अपर हाउस है उसको नेशनल काउंसिल बोलते हैं। लैंग्वेज यहाँ पे जोंखा है जो कि एक एग्जाम में अभी हाल ही में पूछा गया है। यहाँ पे ट्वेंटी STATES हैं, ठीक है। यहाँ की जो कैपिटल है वो है थिम्पू।
यहाँ की जो करेंसी है, ठीक है, वो है गोल्ट्रम। यहाँ की नेशनल एनिमल कौन सा, टैकन है। नेशनल बर्ड कौन सा, रेवन है। नेशनल गेम कौन सा, आर्चरी। नेशनल ट्री का है क्या है, साइप्रस है। नेशनल फ्लावर क्या है, ब्लू है, ठीक है। तो ये जो है यहाँ पे इसके बारे में हमने एक जनरल ओवरव्यू लिया, ठीक है। भूटान से हमारा मैंने बताया फ्रेंडशिप रिलेशन है। इंडिया यहाँ पे बहुत से प्रोजेक्ट बना रहा है, जैसे एक प्रोजेक्ट ये भी है, मांग ढेचू प्रोजेक्ट है, ठीक है। ये एग्जाम में पूछा गया था कि ये किसके साथ बना रहा है, तो भूटान के साथ बना रहा है। इस तरह से बहुत से हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट है जो भूटान में वर्क कर रहा है। जैसे कि यहाँ पे एक सेंचुरी है, मानस सेंचुरी, आपने नाम सुना होगा, मानस सेंचुरी, जो इन आसाम में भी है और भूटान में भी बॉर्डर बनाता है इस एरिया को, जो यूनेस्को की बायोस्फीयर में शामिल है, यूनेस्को में, ठीक है। इस लिस्ट में ये शामिल है। अठारह वैसे इंडिया के अठारह ऐसे बायोस्फीयर हैं जो यूनेस्को में शामिल हैं, ठीक है, उनको ये खिताब टाइटल दिया गया। अब ये जो माइनस मानस सेंचुरी है इसके बारे में जान लेते हैं। मानस सेंचुरी में दो एंडेमिक वो मिलते हैं, क्या कहते हैं, स्पीसीज मिलती हैं एंडेमिक, जो पूरे वर्ल्ड में कहीं नहीं पाए जाते हैं। एक तो है आपका रेड पैंडा है, ठीक है, रेड पैंडा है, ये भी तीन तरह की ब्रीड होती है रेड पैंडा की। और दूसरा पाया जाता है पिग्मी हॉग, पिग्मी हॉग, ये एक तरह से पिग है, ठीक है, पिग के तरह पाया जाता है यहाँ पे पिग्मी हॉग। एक और पाया जाता है यहाँ पे गोल्डन लंगूर, गोल्डन लंगूर पाया जाता है, ठीक है। ये भी जो है स्पीसीज एंडेमिक स्पीसीज है। ये तीन स्पीसीज है जो एंडेमिक है, ठीक है। इसमें जो रीज़न है रेड पेंडा, ये इन ब्रीड डिप्रेशन की वजह से ये स्पीसीज खतरे में आ गई है, इन ब्रीड डिप्रेशन की वजह से, ठीक है। और इनके जो घर है वो भी नष्ट किए जा रहे हैं। और बाकी और चीज़ भी यहाँ पे पाई जाती है, जानवर पाए जाते हैं, जैसे टाइगर पाया जाता है, वन हॉर्न राइनो पाया जाता है, वाइल्ड जो है वाइल्ड डियर पाया जाता है, मतलब wild buffalo, sorry wild buffalo भी पाया जाता है। आपने डियर का एक नाम सुना होगा जब मैंने लिया सेंगाई डियर, जो कि मणिपुर में पाया जाता है और कहीं नहीं पाया जाता पूरे वर्ल्ड में। ये सेंगाई फेस्टिवल भी मनाया जाता है मणिपुर में, ठीक है। तो इस तरह से जो है मानस जो है वो फेमस है इन इन स्पीसीज को लेकर। तो ये भूटान में पाया जाता है। आगे बात करते हैं श्रीलंका से। तो श्रीलंका का पहले हमारा 2005 में पाँच में डिस्प्यूटेड था, अब जो है 2005 के बाद जो है डिस्प्यूट नहीं है। प्रेसिडेंट यहाँ पे गोटाबाया राजपक्षा है, प्राइम मिनिस्टर यहाँ पे महेंद्र राजपक्षा, चीफ जस्टिस यहाँ पे जयंत जयसूरी हैं, ठीक है। ऑफिशियल लैंग्वेज है सिन्हाले और तमिल दोनों ही है।
स्टेट प्रोविंसेस नाइन है, यहाँ पे कैपिटल और बात करें तो जयवर्धन है, पहले कोलंबो थी। करेंसी यहाँ पे श्रीलंकन रुपी है, नेशनल गेम यहाँ पे वॉलीबॉल है, नेशनल बर्ड सियोन है, नेशनल फ्रूट जैक फ्रूट है, नेशनल ट्री यहाँ पे आयरन वुड है, national flower blue water lily है। हाईएस्ट पीक यहाँ पे पिडुरुतला गला है, ठीक है। ये यहाँ पे जो है हाईएस्ट पीक है। ये यहाँ पे जो है इस तरफ जो है सेंट्रल में जो है पाई जाती है। यहाँ पे जो रिफ्ट वैली है तो वैसे ही काम करता है जैसे कि अमरकंटक है। आपने अमरकंटक का नाम सुना होगा, वहाँ पे अमरकंटक से दो रिवर ऐसे निकलती हैं, ठीक है। उसी तरह यहाँ पे जो माउंटेन है वो बीच में माउंटेन है श्रीलंका में, ठीक है, किनारे किनारे कोई माउंटेन नहीं, यहाँ से ही सारी रिवर जो है ओरिजिनेट होती है ऐसे करके। जैसे अगर हम लोग ये बनाएं तो सेंट्रीपिटल जो है ड्रेनेज सिस्टम यहाँ पे बनता है, इस तरह से बीच से जो है ऐसे रिवर यहाँ ओरिजिनेट होती है, जैसे अमरकंटक से नर्मदा है, ठीक है, और भी रिवर है, सोन रिवर है, ओरिजिनेट होती है। अगर हम बात करें यहाँ पे रिलेशन के बारे में, तो ये जो हम्बनटोटा जो पोर्ट है ये इसने चाइना को दे रखा है, ठीक है, लीज पे। और यहाँ पे अगर हम इंडिया की बात करें तो ये जो गल्फ ऑफ मन्नार है ये बायोस्फीयर में आता है, जो श्रीलंका में भी है और जो है इंडिया में भी है। इंडिया से इसमें पाक स्टेट के थ्रू जो है अलग करता है इसको, ठीक है। अगर हम बात करें इसमें आ, इंडिया में एक यहाँ पे एक आइलैंड है जिसको बहुत फेमस है, जो जिसको हम लोग बोलते हैं कच्चीवी आइलैंड, ठीक है। ये जो आइलैंड है ये ठीक यहाँ पे है आइलैंड, इस जगह। ये इंडिया ने इसको जो है लीज पे दिया था इस आइलैंड को, ठीक है, लेकिन अब हमेशा के लिए दे दिया क्योंकि एक ये डिस्प्यूटेड था, था तो इंडिया ने इसको जो है श्रीलंका को हमेशा के लिए इसको दे दिया, ठीक। ये जो प्रीवियस गवर्नमेंट थी वो एक यहाँ पे डैम बना रही थी, सेतु डैम बांध, ठीक है, इस तरह से। ये जो टूटीकोरिन पोर्ट है इसको डायरेक्टली कनेक्ट कर रही थी चेन्नई पोर्ट से, ठीक है, लेकिन गवर्नमेंट चेंज हो गई तो जिस वजह से ये प्रोजेक्ट रुक गया। क्यों ऐसा कर रही थी? तो यहाँ से जो भी लोग शिप जाती थी, जो भी आईएनएस जाता था, तो वो इतना घूमते हुए यहाँ पे जाता था, तो इसी को आ, इसी को पूरा इतना ज़्यादा जो ट्रैवल है इसको रिड्यूस करने के लिए एक यहाँ पे डायरेक्टली जो है क्या बनाया जा रहा था, सेतु डैम बनाया जा रहा था, ठीक है। यहाँ पे एक तिलई लामा तिलई मन्नार करके श्रीलंका में ये आइलैंड पाया जाता है, ठीक है। एक यहाँ पे आइलैंड पाया जाता है जिसको हम लोग रामेश्वरम बोलते हैं, ये बर्थ प्लेस है एपीजे अब्दुल कलाम साहब की, ठीक है, बर्थ प्लेस है। एडम्स ब्रिज है, ठीक है, यहाँ पे पंबन बैम ब्रिज भी पाया जाता है, सॉरी पंबन करके एक ब्रिज भी है यहाँ पे, ठीक है, जो श्रीलंका और इंडिया को कनेक्ट करता है। समुंदर के ऊपर आपने देखा होगा रेलवे लाइन गई होगी, ठीक है, तो यही है, पंबन बोलते हैं इसको।
अगर हम बात करें तो बायोडाइवर्सिटी में जो है श्रीलंका बहुत ज़्यादा है, यहाँ पे बायोडाइवर्सिटी है, ठीक है। जैफना जो पेनिनसुला है, ये एरिया कहलाता है जैफना पेनिनसुला, जो बायोडाइवर्सिटी के लिए बहुत ज़्यादा फेमस है। यहाँ पे तमिली और तमिल में और यहाँ पे बहुत ज़्यादा पहले डिस्प्यूट था, लेकिन अब जो है क्या हो गया, सेटलमेंट हो चुका है इनका। तो हमारा श्रीलंका के साथ कोई ऐसा डिस्प्यूट नहीं है। अब बात कर लेते हैं आखिरी देश है जिसको हम लोग बोलते हैं मालदीव, ठीक है। इसमें भी क्या है, प्रेसिडेंट यहाँ के इब्राहिम मोहम्मद सोली है, पार्लियामेंट यहाँ पे मजलिस कहलाती है, ठीक है। मजलिस ईरान में भी बोला जाता है। ऑफिशियल लैंग्वेज यहाँ पे देवी है, ठीक है। यहाँ पे जो स्टेट एक ही है, ठीक है। मेल जो कंट्री जो कैपिटल है इसकी, वही सबसे बड़ा बड़ा आइलैंड भी है, ठीक है। ये सबसे बड़ा आइलैंड है। और नेशनल गेम यहाँ पे फुटबॉल है, ठीक है। नेशनल बर्ड यहाँ पे वाइट ब्रीस्ट है, ठीक है। नेशनल फ्रूट कोकोनट है, ठीक। नेशनल ट्री कोकोनट ट्री है और नेशनल एनिमल क्या है, येलो फिन टूना है, ठीक। अगर हम लोग बात करें कि यहाँ पे जो मिनिकॉय आइलैंड है कितने डिग्री में अलग करता है इसे, तो एट डिग्री चैनल से ये जो है अलग करता है, ठीक है। ये बात याद रखिएगा। हमारा मालदीव के साथ जो है थोड़ा सा भी कोई भी डिस्प्यूट नहीं है। इंडिया टाइम टाइम पे जो है इसकी मालदीव की पूरी हेल्प करता है। जैसे अभी वाटर की वाटर सप्लाई किया था इंडिया ने कई टन, ठीक है। पैसे भी इंडिया ने बहुत सारे मिलियन डॉलर भी मालदीव को क्रिएट करता रहता है, ताकि जो है यहाँ पे चाइना अपना one belt one road construction, one belt one road जो है यहाँ पे ना क्रिएट करे, ठीक है। तो ये था मालदीव, ठीक है। अफगानिस्तान रह गया, अफगानिस्तान से ज़्यादा हमारा वो नहीं है डिस्प्यूट। 106 किलोमीटर का जो है इंडिया बाउंड्री क्रिएट करता था, क्योंकि जब से ये काराकोरम रेंज एलओसी में चेंज हो गया तब से ये अफगानिस्तान से बॉर्डर क्रिएट नहीं करता। अफगानिस्तान में एक बहुत फेमस रिवर है, इतना जान लीजिए, हेलमंड, ठीक है, हेलमंड रिवर डैम। ये जो सलमा डैम जो बना हुआ है इसमें इंडिया ने पूरा कंस्ट्रक्ट करा हुआ है इसको, बस इतना ही हमारा अफगानिस्तान के साथ है समझो। तो इस वीडियो में बने रहने के लिए आप सब लोग का थैंक यू सो मच.